नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। आज कुछ आंकड़े, कुछ तथ्य, कुछ सच्चाइयां आएंगी और आपको ये जानने का मौका मिलेगा कि बांग्लादेश के जो अल्पसंख्यक हैं या वहां के जो हिंदू हैं उनका कौन कितना बड़ा शुभचिंतक है, किसको उनकी परवाह है और किसने बांग्लादेश में हिंदुओं के प्रति लगातार नफरत खड़ी करने में योगदान दिया, सरहद के उस पार और सरहद के इस पार। दोनों तरफ के लोगों की सच्चाई को आज हम जानेंगे। आज हम समझेंगे कि किस तरह से जो राजनीति हैं, राजनीतिज्ञ हैं, वो शेर की खाल में छिपे हुए भेड़िए साबित होते हैं। जो चाची यहां पर आई हुई हैं, जिनको लगातार हमारे देश में एक नैरेटिव बनाया जा रहा है और जिसमें ये समझाया जा रहा है कि वो सबसे अच्छी पॉलिटिशियन रही हिंदुओं के लिए, उसकी भी पोल खुलेगी और उनका जो भारत में स्वागत करने वाले हैं उनके बारे में भी आप जानेंगे कि उनको वहाँ के हिंदुओं की कितनी परवाह रही है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अभी हाजिर होता हूँ। आज का प्रोग्राम ज़्यादातर अलग-अलग तरह की अखबारों की कटिंग और सूचनाओं पे आधारित रहने वाला है, क्योंकि मैं इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा तथ्यों और प्रमाणों के आधार पर प्रस्तुत करना चाहता हूं। मैं नहीं चाहता हूं कि किसी प्रकार की कहीं पे भी कोई गुंजाइश बचे। सबसे पहली क्लिप मोदी जी की फोटो के साथ हिंदू की खबर है, ये हिंदू ने छापी है, पीटीआई की खबर है। पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया एक ऐसी एजेंसी है जो देश भर के अखबारों को खबर देती है और वो खबर अखबार उससे खरीदते हैं। पीटीआई को लोग एक पेमेंट करते हैं, उसके बदले में वो लगातार खबरें देती है एजेंसी। उस एजेंसी की खबरों को अखबार छापते हैं। तो पीटीआई ने ये खबर रिलीज की है और ये खबर जो है ये कहती है कि बांग्लादेश के जो वल्नरेबल बांग्लादेशी हिंदू हैं वो मोदी की तरफ आस भरी नज़रों से देख रहे हैं। क्यों देख रहे हैं? क्योंकि वहां पर जो फंडामेंटलिस्ट ग्रुप हैं, कट्टरपंथी लोग हैं, बहुसंख्यकवादी लोग हैं, जो फास्टिस्ट, फासिस्ट फोर्सेज हैं, वो चाहते हैं कि वहां से अल्पसंख्यकों को ख़त्म कर दिया जाए और उनको लगता है कि मोदी जी इसमें कुछ ना कुछ मदद करेंगे।
ऐसा वो क्यों कह रहे हैं? ऐसा वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि मोदी अकेला ऐसा आदमी है जो हिंदुओं के लिए शायद लड़े, हमारे लिए कुछ करे। इस खबर की तारीख देखना और भी गौर करने वाली चीज है। ये 17 नवंबर 2021 की खबर है। 2021 के 17 नवंबर से आज सब जो सब लोग हर तरफ कुल बुला रहे हैं, हिंदुओं के लिए कुछ बोलो, बांग्लादेश के हिंदुओं के लिए कुछ बोलो, बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ ये हो रहा है, वो हो रहा है। 2021 की ये खबर है, तो खबर क्यों आई इसको आप आगे समझेंगे। उस दौरान हिंदुओं पे हमले हुए थे वहां पर, और उसके बाद में ये आशा उन्होंने जताई थी कि मोदी जी शेख हसीना से बात करके या किसी और तरीके से हमारे को बचाने के लिए कुछ करेंगे। एक भी आदमी नहीं बोला, और खुद मोदी जी की तरफ से भी कोई बयान, उनकी सरकार की तरफ से, 21 की बात है, कोई बयान नहीं आया उन हिंदुओं को बचाने के लिए। पहली खबर। दूसरी खबर है, ये बीबीसी का आर्टिकल है, ये बता रहा है कि किस तरह से बांग्लादेश के लिए भारत बहुत महत्वपूर्ण है, ये बता रहा है। और इसमें यह भी बता रहा है कि बांग्लादेश भारत के लिए कितना महत्वपूर्ण है। और ये आर्टिकल ये बता रहा है कि किस तरह से वहां की जो शेख हसीना और यहां के मोदी जी हैं, ये दोनों एक दूसरे के लिए कितने मायने रखते हैं और दोनों के संबंध जो है उसमें चमक आई है। और 12 बार दो, ये खबर जो है 2022 की है और ये बताया गया है इसमें कि 2015 से लेकर अब तक 12 बार ये नेता मिल चुके हैं। शेख हसीना को क्या मिला, बांग्लादेश को क्या मिला भारत से, अडानी जी को क्या मिला बांग्लादेश से, ये सब चीजें हम जानते हैं। और भारत ने कैसे अपनी जमीनें, अपने गांव शेख हसीना के रहते मोदी जी के राज में दिए, ये भी हम जानते हैं। इन दो आर्टिकल से आपको ये अंदाजा लगा होगा कि बांग्लादेश के लोगों के लिए भारत की सरकार और भारत के लोग कितना महत्वपूर्ण हैं। अब इसी खबर में आगे देवप्रिय भट्टाचार्य एक अर्थशास्त्री हैं वहां के, वो बताते हैं कि शेख हसीना जो भारत की एक हिंदू वाली सरकार की पक्की मित्र है, मैंने आपको बताया कि लगातार दोनों मिल रहे हैं, ठेकों का आदान प्रदान भी हो रहा है, जमीनें भी दी जा रही हैं, बांग्लादेश को बहुत सारी मदद दी गई है और भारत के हिंदू दक्षिणपंथियों के लिए शेख हसीना बांग्लादेश की सबसे पसंदीदा नेता है। उनके राज में किस तरह से हिंदुओं के साथ होता रहा, और ये जितनी कटिंग लगा रहा हूं ये बांग्लादेश का कांड होने के बाद की नहीं है, ये उससे बहुत पहले की है, ताकि बांग्लादेश की स्थिति आप जान सकें। विवेकानंद फाउंडेशन जो थिंक टैंक है बीजेपी का, आरएसएस का, उसके आंकड़े भी आज मैं आपके सामने रखने वाला हूं ताकि किसी तरह का कंफ्यूजन ना हो। इस खबर में लिखा हुआ है कि 2008 में जब से ये खाली, ये शेख हसीना सरकार में आई हैं, तब से वो कट्टरपंथ पे काबू पाने में लगातार नाकाम रही हैं। सरकार रहने के बावजूद कट्टरपंथी वहां बढ़ते रहे। अर्थशास्त्री देवप्रिय भट्टाचार्य कहते हैं कि राजनीतिक लाभ के लिए सरकार ने, शेख हसीना ने कट्टरवादी ताकतों से समझौता किया और खास तौर पर लोकतांत्रिक राजनीति की पृष्ठभूमि में ऐसा विवशता के कारण किया गया। वो कहते हैं कि उनके राज्य में कट्टरपंथियों को शोहरत और मान्यता मिली और उनका प्रभाव बढ़ा। ये जो मैडम आई हैं जिनका हम रेड कारपेट बिछा के स्वागत कर रहे हैं कि अब ये हट गई हैं और वहां बांग्लादेश में कट्टरपंथी आ गए हैं और उनके आने के बाद अब पता नहीं हिंदुओं का क्या होगा, अल्पसंख्यकों का क्या होगा। अरे वो जो आदमी आया वो सबसे पहले आके यही कह रहा है कि भैया मुझे चाहते हो राष्ट्रपति देखना तो ये सब बंद कर दो, अल्पसंख्यकों पर अत्याचार, वरना मैं चला जाऊंगा। इतने सालों में शेख हसीना ने कभी कोई ऐसा एक बयान दिया कि अगर आपने अल्पसंख्यकों पर अत्याचार किया तो मैं इस्तीफा दे दूंगी? लेकिन शेख हसीना को उनका शुभचिंतक बताया जा रहा है, जो नई सरकार आई है उसको कहा रहा है ये कट्टरपंथियों के साथ में है। और अभी ये जो कट्टरपंथी घटनाएं हमारे सामने आई हैं, इनके आंकड़ों की हकीकत मैंने बताई बाकायदा आपको, मैंने ये भी बताया कितने फेक वीडियो भेजे जा रहे हैं। तो अभी जो निजाम आया उसको तो हम कट्टरपंथी बता रहे हैं, और अभी तक के निजाम में कट्टरपंथ को जैसा संरक्षण मिला और जो उसका जम के विरोध कर रहा है, बड़ी बड़ी रैलियां निकल रही हैं वहां पर, तब कहा जा रहा है कि बांग्लादेश में कट्टरपंथ हावी हो गया है। तो क्या हम लोग यहां पर सिर्फ जॉम्बी और उल्लू बनने के लिए बने बैठे हुए हैं? अब देखिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल जिसको भारत से अपना दफ्तर बंद करके जाना पड़ा, सरकार ने उसके ऊपर इतने नोटिस डाले, इतनी रेड डाली कि इतनी बड़ी ह्यूमन राइट एजेंसी चली गई। वो एमनेस्टी इंटरनेशनल बांग्लादेश में अल्पसंख्यक हिंदुओं के लिए दबा के काम कर रही है, जिसको लोग कहते हैं हिंदू विरोधी है, मुसलमानों की शुभचिंतक है, यही सब समझाया गया ना यहाँ पे। वो कहते हैं, उसके एशिया कैंपेनर कहते हैं उचित, और वो भी मुस्लिम है हम्मादी साहब, उचित जांच की कमी ना केवल इस प्रक्रिया को दिखाती है कि अब जब सरकार की लापरवाही सामने आती है किस चीज पे, अल्पसंख्यकों की सुरक्षा को लेकर लगातार हो रही सांप्रदायिक हिंसा के लिए सजा ना मिलना और प्रभावी उपायों को ना उठाना बांग्लादेश में सांप्रदायिकता बढ़ने की अहम वजह है। ये कौन कह रहा है? ये आदमी कह रहा है जो एमनेस्टी इंटरनेशनल का आदमी बांग्लादेश में बैठा हुआ है। कानून मंत्री कहते हैं कि ये गलत बात है। वो कहते हैं हाँ जांच की जा रही है, मामलों में थोड़ा वक्त लगता है और जांच की रफ्तार आगे, यानी सांप्रदायिक हिंसा को लेकर सरकार कह रही है जांच कर रहे हैं, लेकिन सारे लोग फ्लैग रेज कर रहे हैं, बार बार बोल रहे हैं कि बांग्लादेश में अत्याचार हो रहे हैं। मैं आंकड़े लेकर आऊंगा कितने अत्याचार हुए इन मैडम के राज में। ये खबर है 26 अक्टूबर की, इसका हेडलाइन है, बीबीसी की खबर है।
बांग्लादेश में मंदिरों पर हमले के बाद डर के साय में जीते हिंदू। अब आप देखिए, हमारे को यह समझा जाता है कि बीबीसी हिंदू विरोधी है, ये वेस्टर्न मीडिया हिंदू विरोधी है, ये भारत के हिंदुओं और बहुसंख्यकों के खिलाफ है। और जब कोई ये कहता है कि नहीं भाई ये वो एजेंसियां हैं जो किसी भी तरह का अत्याचार अल्पसंख्यकों के खिलाफ, दलितों के खिलाफ कहीं पे भी होगा तो उसको उजागर करेंगे, तो हम मानते नहीं। अब ये बांग्लादेश में इसका उल्टा हो रहा है और भारत में हमारे राम माधव इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल लिख के कहते हैं कि बांग्लादेश में सेकुलरिज्म बढ़ना चाहिए, अपने आप इसका उल्टा कर रहे हैं। बांग्लादेश में मंदिरों पे हमले हुए, उसके बाद में ये आर्टिकल बीबीसी ने छापा कि हिंदू संकट में जी रहे, 26 अक्टूबर 21 का आर्टिकल है, ये बगावत से बहुत पहले का, यानी हिंदुओं पे हमले लगातार चल रहे थे। एक और आर्टिकल बताता हूं Dainik Bhaskar का, बांग्लादेश के चुनाव के बाद हिंदुओं पर हमले बढ़ गए हैं। ये अभी का 4 महीने पहले का आर्टिकल है, जब वहां पर मैडम जीती थी चुनाव, शेख हसीना। हसीना सरकार अल्पसंख्यकों को बचाने में नाकाम, 3 महीने में 6 जिलों में हमले हुए हैं। ये खबर टीवी नाइन की है जो कहता है बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों में तोड़फोड़ हुई है, घरों में आग लगाई गई है। यह है 21 मई 2024 की खबर। यह खबर भी बता रही है कि बांग्लादेश में कैसे लगातार अल्पसंख्यकों पे हमले चल रहे हैं। ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन एक बहुत बड़ा थिंक टैंक है। जब वो यहाँ पर एक रायसीना डायलॉग्स करता है तो उसमें दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर आके शामिल होते हैं, मोदी जी और दूसरे लोग भी उसमें जाते हैं और मंथन होता है, वैचारिक मंथन। ओआरएफ के आ, मालिक बताए जाते हैं, अंबानी जी बताए क्या जाते हैं, और उससे बड़े सारे लोग जुड़े हुए हैं, यहाँ तक कि डोभाल साहब का बेटा भी उससे जुड़ा हुआ है। उसका ये रिसर्च है कि बांग्लादेश में जो इंडिया आउट अभियान चल रहा है, 26 अप्रैल 24 की खबर है। बांग्लादेश में इंडिया आउट अभियान मालदीव की तरह, जहां पे मोइजू ने जो उनका जेल में नेता उसके लिए अभियान चलाया। तो इसके पीछे ये बताते हैं कि बहुत बड़ी वजह यह है भारत में कि भारत में जिस तरह का हिंदू सांप्रदायिक ताकतों का उभार हो रहा है और भारत की सत्ताधारी पार्टी बीजेपी जिस तरह से लगातार मुसलमानों के खिलाफ नैरेटिव गढ़ रही है, खुलकर बयान दे रही है, आग लगा रही है, उसका परिणाम बांग्लादेश के आवाम के अंदर पड़ रहा है। और आवाम के अंदर क्या पड़ रहा है, वहां के जो कट्टरपंथी हैं, वहां की जो आरएसएस है या वहां की जो बीजेपी है, मतलब जो मुसलमानों के नेता हैं वहां पे, वो वहां के आरएसएस हुए ना, जो कट्टरपंथी बहुसंख्यकवादी लोग हैं वो दुनिया के कहीं के भी हों। अभी ब्रिटेन दंगों की आग में जल रहा है, मेरे ख्याल से 15 दिन हो चुके हैं।
और वहां लगातार वहां के बहुसंख्यक ईसाई हैं, वो यही काम कर रहे हैं। जो हमारे यहां बहुसंख्यक हिंदुओं पे आरोप लग रहे हैं वो काम वहां वो कर रहे हैं और वो काम यहां बांग्लादेश में मुस्लिम बहुसंख्यक कर रहे हैं। तो समस्या किसकी तरफ से है? बहुसंख्यकों के कट्टरवाद की तरफ से है और बहुसंख्यकवाद की तरफ से है। तो ये लिखते हैं कि जो वहां पर हो रहा है वो most of the Hindu hold the view, Bangladesh के रहने वाले, दैट ये ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन लिख रहा है that land is the major region of which they have been attacked historically, being one of the influential countries in the South Asian region, India should try to influence Bangladeshi authorities to save the minorities Hindu in the Bangladesh. इनका जो डाटा है, इन्होंने जो बांग्लादेश में बात की है लोगों से, वो ये कहते हैं कि बांग्लादेश में हिंदुओं की जमीनों पर कब्जा करने के कारण उन पे हमले बढ़ रहे हैं और ये बहाना राजनीति का है, निशाने पे जमीनें हैं। भारत में जैसे आरोप लग रहा है वक्फ वाला कानून बदलने का, और ये कहा जा रहा है कि निशाने पर अल्पसंख्यकों की जमीनें हैं जो वक्फ बोर्ड के पास में है। कुछ लोग वक्फ बोर्ड के बारे में समझते हैं कोई एक बोर्ड होगा, एक बोर्ड नहीं है। हर राज्य में अलग-अलग वक्फ बोर्ड होते हैं। उसमें सरकार अपने, मेरा पूरा वीडियो देख लीजिएगा क्योंकि वक्फ बोर्ड को लेकर बहुत गलतफहमियां फैलाई जा रही हैं और हैं। खैर, अब इससे और आगे बढ़ते हैं। बांग्लादेश में खुद शेख हसीना, अगर मैं कह रहा हूं, कोई और कह रहा है, किसी आर्टिकल में लिखा हुआ है कि भारत में हिंदू कट्टरवाद के कारण या हिंदूवादियों के बयानों के कारण बांग्लादेश में अल्पसंख्यक हिंदुओं की मुश्किलें बढ़ रही हैं, वहां के कट्टरपंथियों को बहाने मिल रहे हैं उनकी जमीनें लूटने के लिए, उन पर हमला करने के लिए, तो छोड़ दीजिए। शेख हसीना जी, मोदी जी की मित्र, मेहमान, भारत की भी मेहमान है, वो बता रही हैं। उन्होंने एक बाकायदा चेतावनी दी 17 अक्टूबर 2021 को। शेख हसीना ने कहा, आपने पढ़ा होगा कि बांग्लादेश में हिंदुओं की सुरक्षा को लेकर भारत को भी सतर्क रहना चाहिए। बांग्लादेश में हिंदुओं की सुरक्षा को लेकर बांग्लादेश की प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए जिससे उनके मुल्क और वहां के हिंदुओं पर असर पड़े। यानी भारत में ऐसा कुछ मत नहीं करो जिसके कारण बांग्लादेश के हिंदुओं पे बुरा असर पड़े। वहां के पूर्व विदेश सचिव तौहीद हुसैन ने बीबीसी की बांग्ला सेवा से कहा कि यह पहली बार है जब बांग्लादेश के शीर्ष नेतृत्व की ओर से खुलकर भारत के भीतर होने वाले वाकयों पर चिंता बताई गई है। यानी भारत में जो हिंदू बहुसंख्यकवाद है, इसका दुष्परिणाम के तौर पे वहां का जो बहुसंख्यकवाद है वो खाद पानी पा रहा है। वहां के जो कट्टरपंथी लोग हैं वो बहाना उनको मिल जा रहा है भारत के कट्टरपंथियों के कारण। और उन्होंने कहा कि सामान्य तौर पर भारत को इस तरह से स्पष्ट संदेश नहीं देते हैं हम, फिर भी इसको लेकर बात होती है, हालांकि हम बात करते हैं तो समय समय पर कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन भारत की सत्ताधारी बीजेपी के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति ने भी बांग्लादेश को लेकर अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था, तब भी हमने खुलकर नहीं बोला था। अमित शाह ने जब घुसपैठिए कहा था, तब तो मोदी जी ने ही कह दिया। हाल के चुनाव में 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले अमित शाह ने बांग्लादेश में अवैध प्रवासियों के लिए सख्त भाषा का इस्तेमाल किया था। इसे लेकर बांग्लादेश में काफी विरोध हुआ था। इसके बावजूद सरकार की तरफ से खुलकर कुछ नहीं कहा गया ये बांग्लादेशी करेंगे। इसके बावजूद हम चुपचाप से मोदी जी को ये बताते रहे सरकार को, लेकिन इस बार खुल के प्रधानमंत्री को उनकी कहना पड़ा कि भाई जरा ध्यान रखो, यहाँ के हिंदुओं पे बुरा असर पड़ता है। ये 17 अक्टूबर दो इक्कीस की बात है, 2021 की, यानी तब तक बांग्लादेश के नज़रिए से आप कहें सिर से ऊपर पानी हो चुका था। ये पूरी कहानी चल रही है। वहां पे मैडम सरकार में बैठी हुई हैं या मोदी जी सरकार में बैठे हुए हैं। यहां पे जो कुछ हो रहा है उसके कारण वहां से बहुसंख्यक कट्टरपंथी खाद पानी पा रहे हैं, अल्पसंख्यकों पे हमले कर रहे हैं। और हमने ऊपर पढ़ा कि किस तरह से हसीना की सरकार बहुसंख्यक कट्टरपंथियों पे जबरदस्ती नहीं कर रही है, दबाव नहीं डाल रही है, उनको रोक नहीं रही है, क्योंकि उसको उसमें पॉलिटिकल माइलेज दिख रहा है। याद कीजिए पाकिस्तान के टाइम पे क्या होता था, जब पाकिस्तान में चुनाव होते थे तो भारत की तरफ से एक पार्टी हमला कर देती थी, हम, हमारे यहाँ चुनाव होते थे तो बॉर्डर के पार एक्टिविटी शुरू हो जाती थी। वो तो नवाज शरीफ चले गए तो वो दोस्ताना थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गया है। तो अब आप देखिए आवामी लीग की सरकार के बारे में लिखा गया है कि क्या स्थिति है, इस आर्टिकल में आगे लिखा गया है। मैं ये पुराने आर्टिकल निकाल के लाया हूं ताकि हम ये समझ सकें कि स्थिति क्या है। मुस्लिम बहुल देश बांग्लादेश के परीक्षकों में इस बात को लेकर सहमति है कि आवामी लीग की सरकार भारत की कथित मुसलमान विरोधी सरकार से और वहां की राजनीति से असहज है और इसका असर बांग्लादेश पर पड़ रहा है। आवामी लीग खुद को सेकुलर पार्टी कहती है, दिखाती है और सेकुलर पार्टी के तौर पर देखती है, लेकिन उसकी कोशिश रहती है कि वहां बांग्लादेश में धर्म आधारित राजनीति की जड़ें मजबूत ना हो। लेकिन कम से कम दो मंत्रियों का भारत दौरा इसलिए रद्द किया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट लाइन जो तौहीद हुसैन है, जो डिप्लोमेट रहे हैं, वो कहते हैं भारत में सांप्रदायिक राजनीति के प्रचार से, प्रसार से बेशक आवामी लीग की सरकार असहज महसूस कर रही है, लेकिन जैसे जैसे पड़ोसी मुल्क में धार्मिक अतिवाद बढ़ेगा तो उसका असर बांग्लादेश पर भी होगा। नौ साल तक वो भारत में राजनयिक का काम करके गए हैं, जो आदमी ये बात कह रहा है। तो आप एक तस्वीर देख रहे होंगे कि बांग्लादेश में एक सतत प्रक्रिया चल रही है वहां के माइनॉरिटी हिंदुओं पे जुल्मों सितम की। यहां से बारूद और वहां से आग, और उसका नतीजा वहां पर हिंदुओं पे, अल्पसंख्यकों पे अत्याचार, और उन घटनाओं को ट्विटर पे लाके यहां पे अल्पसंख्यकों के खिलाफ माहौल बनाना, और वो माहौल कई बार चीजों में, हिंसक घटनाओं में भी बदला, कड़वाहट में भी बदला और वोट बैंक में तो बदला ही बदला। इसको देखें तो इसमें यह कह रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि बांग्लादेश में हालात आदर्श स्थिति में हैं, वहां भी सांप्रदायिक राजनीति है, वहां पर भी फिरका परस्त लोग हैं, लेकिन मेरा मानना है कि भारत की स्थिति ज्यादा बदतर है और बीजेपी सरकार मुल्क में कानून के जरिए सांप्रदायिक विभाजन की रेखा खींच रही है। उसने ऐसा करने में सफलता भी मिली है। लंबे समय बाद भारत में एक पार्टी खुलकर सांप्रदायिक राजनीति को बढ़ावा दे रही है। इससे यह कहना गलत नहीं होगा कि भारत में सांप्रदायिकता समाज में पैठ बना चुकी है। ये बांग्लादेश के चिंतक लोग, वहां के जानने वाले सोच रहे हैं। एक चीज, एक तस्वीर निकल के आपके सामने आती जा रही है। क्या भारत इसकी परवाह करेगा? इसका सवाल इसमें जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर संजय भारद्वाज से बात की गई और शेख हसीना ने जो बयान दिया था उस पर उन्होंने सहमति जताई। उनका कहना है कि भारत की राजनीति का असर बांग्लादेश पर सीधा पड़ता है। हालांकि वे ये भी कहते हैं कि दक्षिण एशिया में धर्म, जाति, क्षेत्र और नस्ल आधारित राजनीति आम है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन वे इस बात से सहमत है कि भारत की सांप्रदायिक राजनीति का असर बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों पर पड़ता है। भारद्वाज कहते हैं कि बांग्लादेश के संविधान में इस्लाम राजकीय धर्म है, लेकिन शेख हसीना ने अल्पसंख्यकों के अधिकार को लेकर काम किया है। भारत में बहुसंख्यक की राजनीति का असर वहां के अल्पसंख्यकों यानी मुसलमानों पे पड़ रहा है। तो आप यहां मुसलमान को दबाने वाली राजनीति करते हो तो उस राजनीति से वहां पे जो बहुसंख्यक मुसलमान हैं वो उसका फायदा उठाते हैं और वो वहां पे अल्पसंख्यकों में दमन दफन करते हैं, जो वहां पर हिंदू हैं, सिख हैं और आपका ईसाई है। अब हालत यह है कि प्रधानमंत्री मोदी जब गए 26 मार्च को, ये 26 मार्च 21 की बात है, तो वहां जबरदस्त विरोध हुआ और कहा गया कि मोदी यहां ना आए। बांग्लादेश मोदी सरकार की नीतियों से नाराज रहा है। ये कुछ उदाहरण मैं आपके सामने रख चुका हूं, मैं और बाकी चीजों पर जाऊंगा तो चीजें और गड़बड़ होंगी, लेकिन फिर भी मोदी को लेकर बांग्लादेश के जो प्रदर्शनकारी आम लोग हैं जिन्होंने उस वक्त प्रदर्शन किया, वो क्या सोचते थे वो पढ़ के सुनाना बहुत जरूरी है ताकि चीजें आगे बढ़ें। विरोध करने वाले कट्टरपंथी मुस्लिम प्रदर्शनकारियों का आरोप है कि मोदी अल्पसंख्यक मुस्लिमों से भेदभाव करते हैं। विरोध करने वाले एनआरसी, सीएए और गुजरात दंगों का हवाला दे रहे हैं।
उनका कहना है कि मुजीबुर रहमान ने एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की कल्पना की थी, ऐसे में उनके जन्म सती समारोह में मोदी को नहीं बुलाना चाहिए। मुजीबुर रहमान एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति थे, उन्होंने एक धर्मनिरपेक्ष बांग्लादेश बनाने की कल्पना की थी, उसमें आप मोदी को बुला रहे हो तो मोदी को मत बुलाओ। यानी मोदी एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति नहीं है, एक सांप्रदायिक व्यक्ति है। ये वहां पे बाकायदा ये रिपोर्ट हो रहा है। और भारत में एनआरसी और नए नागरिकता कानून का मुद्दा बांग्लादेश की विपक्षी पार्टी बीएनपी भी उठाती रही है। बांग्लादेश के प्रमुख विपक्षी पार्टी बांग्लादेश नेशनल पार्टी के महासचिव कहते हैं कि 16 दिसंबर 19 को उन्होंने कहा था कि भारत के असम राज्य में नेशनल एनआरसी जो आ रहा है उसको लेकर आज़ादी और संप्रभुता को बांग्लादेश की खतरा खड़ा हो गया है। हम लोग शुरू में कह रहे हैं कि भारत में एनआरसी को लेकर हम लोग चिंतित हैं, लेकिन सरकार कुछ नहीं कर रही है। ये सारी चीज़ें लगातार आ रही हैं। ये सारी बातें एक चीज़ साफ कर रही हैं कि बांग्लादेश में और भारत के बीच में एक ऐसा संबंध है, यहां सांप्रदायिकता फैलती है तो वहां उसकी सांप्रदायिकता का वो लोग फायदा उठाते हैं। अब इस पूरे के पूरे मामले को पढ़ के आप में से बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि आप मान रहे हैं ना कि वहां अल्पसंख्यकों पे हमले हो रहे हैं, आप मान रहे हैं ना कि वहां पे हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है इस नए घटनाक्रम के बाद में। तो ये मैं स्पष्ट करता चलूं कि इस तरह की घटनाएं बांग्लादेश में नई नहीं है, इस तरह की घटनाएं बांग्लादेश में होती आ रही हैं। और इस दौरान, इस प्रदर्शन के बाद जो छात्रों का प्रदर्शन हुआ है जिसमें शेख हसीना को अपना देश छोड़कर भागना पड़ा है, उस प्रदर्शन के बाद जो घटनाएं हुई हैं, ये अभी तक जो पहले से शेख हसीना के पावर में रहते घटनाएं हुई थी उसके आगे कुछ भी नहीं है। उसके सामने ये घटनाएं ना के बराबर हैं। इस चीज को भी मैं स्पष्ट करता चलूं। अब शेख हसीना के राज में अल्पसंख्यकों के ऊपर कितने अत्याचार हुए और इनमें से एक भी अत्याचार में अगर आपको लगे कि मोदी सरकार ने या किसी और सरकार ने कोई आपत्ति दर्ज कराई हो, आज लोग कह रहे हैं कि कितने ट्वीट किए, फला आदमी ने कितने ट्वीट किए, ट्वीट क्यों नहीं कर रहा कोई, तुमको ट्वीट चाहिए। जो सरकार में बैठे हुए लोग हैं, 10 साल के अंदर उन्होंने इन घटनाओं को रोकने के लिए क्या किया। अब जो आंकड़े मैं आपके सामने रख रहा हूं ये विवेकानंद फाउंडेशन के आंकड़े हैं। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले के आरएसएस का थिंक टैंक जो आंकड़े दे रहा है वो आपके सामने रख रहा हूं। सबसे पहले शेख हसीना के दौर की बात करता हूं। 2009 में 6 हमले हुए, अटैक हुए, मंदिरों पे हमले, घर जलाए वगैरह वगैरह, और जबरदस्ती एविक्शन कराया गया, खाली कराया गया। 10 में 8, 11 में 10, इसमें भी आगजनी हिंदू गांव में।
बारह में बारह हमले हुए, तेरह में सत्ताईस हमले हुए, चौदह में मोदी जी का पदार्पण हुआ, वहां पर हसीना जी हैं और तीस हमले होते हैं। यानी शेख हसीना के आने के बाद सबसे ज़्यादा तीस हमले हुए हैं और पोस्ट इलेक्शन वायलेंस हुई है, जिसमें हिंदू प्रॉपर्टीज़ को और मंदिरों को बहुत सारा नुकसान पहुंचाया गया। और विवेकानंद फाउंडेशन फाउंडेशन कहता है कि सेक्सुअल असर्ट्स असॉल्ट्स भी हुए, तीस मामले हुए। मोदी जी का एक बयान आया बांग्लादेश के खिलाफ, जैसे शेख हसीना ने बयान दिया सीधे सीधे कि आप वहां पे सांप्रदायिकता मत फैलाओ, उसके कारण भारत पर असर करता है, आपको ये देखना चाहिए कि बांग्लादेश के हिंदुओं पर असर ना पड़े। 2015 में 15 मामले हुए, वायलेंस जारी रही, बंडलिज्म भी चलता रहा। मोदी जी का कोई बयान आया, सरकार का कोई बयान आया, विदेश मंत्री का कोई बयान आया, सुषमा स्वराज होती थी किसी तरह का। 2016 में मेजर अटैक हुए, 20 मामले आए, उसमें मंदिरों को तोड़ा गया और सामूहिक हिंसा हुई है 2016 में। कोई एक बयान आया। आप जो लोग विरोध करते हैं सांप्रदायिकता का अलग अलग जगहों पर, उनको आप कहते हो, टोचते हो कि भाई ट्वीट करो। जो सरकार में बैठे हुए हैं, जो हिंदू हितरक्षक हैं, दुनिया के हिंदुओं को एक करना चाहते हो और अखंड भारत की बात करते हैं, यानी बांग्लादेश भी इधर का हिस्सा होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, और बांग्लादेश के हिंदुओं के लिए दो शब्द फूट रहे हैं। सोलह का बीस मामले देख लीजिए, सत्रह में अठारह मामले देख लीजिए, और ज्यादातर में वही दुर्गा पूजा के दौरान या तो झगड़ा हो गया, मंदिरों पे हमले हो गए वगैरह वगैरह। 2018 में 14 मामले हुए, 2019 में 22 मामले हुए, 2022 में 35 मामले हुए, 28 मामले हुए, 2021 में 35 मामले हुए, 2023 में 30 मामले हुए और अभी तक 24 में 15 मामले हो चुके हैं। ये विवेकानंद फाउंडेशन की रिपोर्ट है। इस मामलों में आप अगर इन मामलों की तुलना अगर करना चाहें, आपको ये 30-25 जो भी आंकड़े दिख रहे हैं, ये आंकड़े अधूरे हैं अगर आप भारत के आंकड़ों को साथ में लेकर ना बैठें कि भारत में सांप्रदायिक हिंसा और सांप्रदायिक आधार पर हमलों के कितने मामले हुए हैं। ऐसा काम करने वाला कोई रिसर्च फाउंडेशन भारत में है नहीं। पहलू खान को मार दिया, किसी के फ्रिज के अंदर से मीट निकला, बोल दिया बीफ है, पीट पीट के मार दिया। हमारे यहां भी लगातार चलता रहता है। हमारे यहाँ दिल्ली में चर्च जलाए गए, बहुत सारी चीज़ें घटनाएं हुई हैं, जुलूस निकलते हैं कट्टरपंथियों के मस्जिदों के आगे से, पथराव होता है, ऊपर से पथराव होता है, नीचे से पत्थर, बहुत सारी घटनाएं होती हैं। तो यहां पर सांप्रदायिकता में मैं तुलना करना नहीं चाह रहा हूं। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि कौन सी कौम ज्यादा सांप्रदायिक, लोग तो सांप्रदायिक ही होते हैं। वो लंदन वाले तो ना हिंदू है ना मुसलमान हैं, वो भी सांप्रदायिक हैं। तेरह चौदह शहर जल रहे हैं वहां पे, मैंने वीडियो बनाया था अभी कुछ दिन पहले ही।
तो दिक्कत क्या है कि एक चीज समझिए, समस्या है सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता, एक समुदाय की सांप्रदायिकता दूसरी समुदाय की सांप्रदायिकता में की आग में घी डालती है। और जिस मैडम को, शेख हसीना को हम बहुत बड़ा सेकुलर हिंदू हितरक्षक मान के चलते हैं, ये उसके कार्यकाल के आंकड़े मैंने आपको दिए और मैंने आपको वो कार्यकाल भी बताया जो मोदी जी आ गए उसके बाद हमले बांग्लादेश में कम होने के बजाय बढ़ गए। अगर जिन विचारों को के, जिन लोगों के, जिन एक्सपर्ट्स के हमने अभी अलग-अलग जगहों पर बयान पढ़े ऊपर इसी प्रोग्राम में कुछ पहले, उनकी बात को माना जाए तो मोदी जी के आने के बाद जो सांप्रदायिकता बढ़ी है उसके दुष्परिणाम के तौर पे अगर ये कारण माना जाए जो वो लोग बता रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पे हमले बढ़ गए और उन्हीं लोगों की अगर राय मानी जाए तो ये जो शेख हसीना आई हैं, जिनको हम लोग बहुत अच्छा ये मानते हैं कि अब कट्टरपंथी, इसके हटने से कट्टरपंथी आ गए वहां पे, ये जो समझाया जा रहा है हमको, क्योंकि इस मैडम को मेहमान बनाया है, इसने पहले बहुत सारी मददें की हैं, ठेके दिए हैं, बिजली बिजली खरीदने के कॉन्ट्रैक्ट किए हैं, बहुत सारे काम किए हैं, तो हम सब ये समझें कि ये हमारी शुभचिंतक है। इसने लोकतंत्र का अपहरण किया, हरण किया, इसने चुनाव वहां के जो है वो उसमें रिगिंग की, चुनाव आयोग इसकी जेब में था, उसके सुप्रीम कोर्ट इसकी जेब में था, सुप्रीम कोर्ट को भागना पड़ा उठ के, स्टूडेंट्स ने घेर लिया था, इसने पूरा वहां पर अपना कब्जा किया हुआ था। और उसी मैडम के राज में अल्पसंख्यकों पे हमले भी लगातार बढ़े हैं और जो लोग वहां पर अब पावर में आए हैं उनके बारे में यह कहा जा रहा है, जो पहले से कह रहे हैं कि हम माफी चाहते हैं अल्पसंख्यकों के साथ ऐसा हो रहा है, जो बड़ा दिल दिखा रहे हैं, जहां पर रैलियां निकल रही हैं, लोग पहरे दे रहे हैं मंदिरों के बाहर, सड़कों पे वामपंथी रैलियां निकाल रहे हैं, जुलूस निकाल रहे हैं अल्पसंख्यकों को बचाने के लिए, उस निजाम को कहा जा रहा है कट्टर निजाम आ गया है। अगर शेख हसीना की जगह पे खालिदा जिया आ जाए तब तो आप कह सकते हो कट्टरपंथी निजाम आया है। बांग्लादेश ने अभी खालिदा जिया को नहीं अपनाया है, इन दोनों को ही नकार दिया है। और नई सरकार इतनी लोकतांत्रिक है कि कह रही है शेख हसीना की आप भी आ जाओ और पॉलिटिकल प्रोसेस में शामिल हो जाओ। बहरहाल मेरा मकसद इस पूरी चीज को आपके सामने रखने का यह था कि जो सांप्रदायिकता है वो बेहद खतरनाक है, उसका शिकार कमजोर लोग होते हैं। बांग्लादेश में आर्थिक रूप से कमजोर हिंदू ही शिकार हो रहे हैं। बांग्लादेश में भारत से जाके मेडिकल स्टूडेंट पढ़ रहे थे ना, वो आर्थिक रूप से कमजोर लोग नहीं थे, आराम से आ गए। कितने लोग वहां पर डिप्लोमेटिक एंक्लेव में यहां वहां रह रहे हैं, बड़े-बड़े business कर रहे हैं, जो एलीट है वहां का, जो अरबपति क्लास है, जो भारत का भी वहां बसने लगा है, यूरोप में जाने के लिए बांग्लादेश में बस रहे हैं लोग, वो सब सुरक्षित है। तो हमको ये समझना पड़ेगा कि ये जो सांप्रदायिकता है ये गरीब मार करती है, गरीबों पे हमले करती है और ये किसी को भी चैन से जीने नहीं देती है और लोगों का दमन करती है, लोगों के ऊपर ऐसे जुल्म करती है जो असहनीय है। उम्मीद करता हूं आप ये समझे होंगे कि हमको बांग्लादेश की राजनीति में नहीं पढ़ना चाहिए, हमको इसमें नहीं पढ़ना चाहिए शेख हसीना अच्छी है या जो नए लोग अच्छे हैं वगैरह वगैरह। हमको इसको देखना चाहिए कि बांग्लादेश में सांप्रदायिक हिंसा एक लगातार चला आ रहा फिनोमिना है। मोदी जी के सरकार में आने के बाद बल्कि बढ़ गया, ये भी आंकड़े हैं, विवेकानंद फाउंडेशन के आंकड़े हैं। और मोदी जी ने इसको रोकने के लिए क्या किया, इसकी कुछ खबरें हों, आप मुझे लिंक साझा कर दीजिए। मैं खास तौर पे, मैंने बहुत ढूंढी है, आपको दूंगा। नमस्कार, जय हिंद।